Hello everybody, welcome to the Successive Physics. जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम आपके लिए सारी जो Physics की नोट्स हैं वो प्रोवाइड कर रहे हैं। तो हमने देखा पिछले वीडियो में हम Magnetic Materials के बारे में अभी पढ़ रहे हैं। lecture 1 की नोट्स हमने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर दी है। अब lecture 2 की नोट्स हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने lecture 2 के लिए जो सेकंड पॉइंट है आपके Magnetic Materials में इस चैप्टर में, तो इसकी नोट्स हमने यहाँ पर आपके लिए प्रोवाइड की हैं। तो देखिए सेकंड पॉइंट जो है वो सेकंड पॉइंट आपके लिए है Magnetic Moment of an electron revolving around the nucleus of an atom. यानी कि यहाँ पर इस पॉइंट में एक डेरिवेशन का पार्ट है आपके लिए। तो यहाँ पर इस डेरिवेशन में आपको Magnetic Moment निकालना है। Magnetic Moment यानी कि यम होता है, आपको पता होगा। तो आपको यहाँ पर Magnetic Moment निकालना है इलेक्ट्रॉन का, जो electron revolving around the nucleus of an atom, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन अराउंड द nucleus, यानी कि nucleus के अराउंड में, nucleus के अराउंड में क्या कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है। तो इस तरह का एक इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन पे जो भी Magnetic Moment होगी उसकी वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। तो इस तरह से एक सिस्टम है जो हमें कंसिडर करनी है। तो मैंने अभी तक आपको जो भी बताया है कि हमें एक इलेक्ट्रॉन कंसिडर करना है, उसे इस तरह से घुमाना है, तो ये सारी बातें आपको इस कंसिडरेशन में यहाँ पर मैंने लिख दी है, आप उसे पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए Magnetic Moment की जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, Magnetic Moment की वैल्यू आई इंटू ए आएगी। क्यों आएगी? तो देखिए ये जो लूप होगा, ये सर्कुलर, सर्कुलर लूप जो होगा वो किस तरह से काम करे-, करेगा, वो एक करंट के लूप की तरह काम करेगा, जिससे करंट फ्लो हो जाएगा, तो इसलिए वो करंट लूप की तरह काम करेगा। अब अगर वहाँ पर करंट लूप होगा तो Magnetic Moment की वैल्यू कितनी आएगी, Magnetic Moment की value M is equal to I into A आएगी, करंट इंटू एरिया, करेक्ट है। तो इस तरह से ये वैल्यू यहाँ पर निकल के आएगी। अब देखिए अब क्या होगा, if the electron travels a distance of 2 pi r, यानी कि सर्कमफ्रेंस, 2 पाई आर क्या होता है, देखिए 2 पाई आर क्या होता है, सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल होता है। अब हमारा इलेक्ट्रॉन अगर सर्कुलर ऑर्बिट में ट्रैवल कर रहा है तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, सर्कमफ्रेंस जितना, यानी कि कितना 2 पाई आर जितना डिस्टेंस हमारा इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ट्रैवल करेगा, करेक्ट। तो इस वजह से अब देखिए 2 पाई आर तो उसका डिस्टेंस हो गया, वो जितना ट्रैवल करेगा उतना। तो अब इसका यूज करके हमें क्या निकालनी है, वेलोसिटी निकालनी है, किसकी, इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी। तो यहाँ पर देखिए ये फॉर्मूला यहाँ पर निकल के आया है वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन के लिए। जैसे कि आप जानते हैं वेलोसिटी क्या होता है, velocity is equal to distance upon time होता है, करेक्ट, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है वेलोसिटी। तो डिस्टेंस कितना हुआ, डिस्टेंस हुआ 2 पाई आर और टाइम जो है वो एज इट इज टी यहाँ पर रह जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये जो है ये वेलोसिटी की वैल्यू आपके लिए निकल के आ रही है।
Now come to the next, यहाँ पर देखिए, इस यहाँ पर इस पेज पे यहाँ पर मैंने वो सिस्टम आपके लिए बनाई है, जो सिस्टम मैंने अभी एक्सप्लेन की है कि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है इस तरह से, वो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या इस तरह से घूम रहा है इस ऑर्बिट में, करेक्ट। तो ये करंट उस पर कुछ करंट आ रहा है इस तरह से, ये आर नाम की उसकी रेडियस होगी। तो इस तरह से ये सारी बातें इस डायग्राम में एक्सप्लेन की है। अब देखिए, thus the current associated with electron of charge E is. अब हमें करंट की वैल्यू निकालनी है। अब तक हमने देखा, हमने Magnetic Moment देखा, वेलोसिटी दिखी, अब यहाँ पर हमें करंट की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए करंट क्या होता है आपको पता होगा, करंट यानी कि चार्ज क्यू अपॉन टाइम होता है, करेक्ट है। तो यहाँ पर चार्ज कितना है, चार्ज है ई, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन पे ई नाम का चार्ज है, इसलिए I is equal to E upon T, A equation यहाँ पे निकल के आता है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अब हमने सब कुछ निकाल लिया है, हमने अब तक क्या क्या देखा है, कौन कौन सी इक्वेशंस निकाल ली ये हम देखा, उसके बाद वेलोसिटी देखा और उसके बाद करंट की वैल्यू देखी। अब यहाँ पर ए इक्वेशन को देखिए, ए इक्वेशन है टाइम पीरियड का, यानी कि टाइम पीरियड हम किस तरह से निकालते हैं, T is equal to two pi upon omega, और ओमेगा की वैल्यू कितनी आएगी, ओमेगा इज इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा यानी कि एंगुलर क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी, करेक्ट। ओमेगा यानी कि एंगुलर वेलोसिटी, तो एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, लीनियर वेलोसिटी यानी कि we upon are यानी कि रेडियस। तो इस तरह से ये एंगुलर वेलोसिटी होती है और ये टाइम पीरियड की वैल्यू हमारे पास आई है। अब देखिए इन वैल्यूज को इस इक्वेशन में रखिएगा, आई की इक्वेशन में यानी कि करंट के इक्वेशन में। करंट का इक्वेशन क्या था हमारे पास, I is equal to E upon T था, करेक्ट है, चार्ज अपॉन टाइम। तो चार्ज तो ई रहेगा, वो एज इट इज यहाँ पर है, और टाइम का जो इक्वेशन है T is equal to two pi upon omega, यहाँ पर हमने ये इसे पुट कर दिया है, करेक्ट। ध्यान से देखिएगा। अब और अब यहाँ पर ओमेगा की वैल्यू, ये जो वैल्यू यहाँ पर इस इक्वेशन में ओमेगा की जो वैल्यू है वो वैल्यू हमें यहाँ पर रख, रखनी है, तो हमारे पास ए इक्वेशन निकल के आ जाएगा। तो इस तरह से हमने सब्सटीट्यूशन करके कुछ इक्वेशंस हमने यहाँ पर पुट कर लिए हैं, तो हमारा ये फाइनल इक्वेशन आ गया करंट का। तो इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर वन नाम देंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब करंट की वैल्यू तो निकल के आ गई, करंट की वैल्यू आ गई, तो अब यहाँ पर देखिए Magnetic Moment की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है। सबसे पहला इक्वेशन देख लीजिएगा, जो सबसे पहला जो इक्वेशन था हमारा तो ए था Magnetic Moment का, magnetic moment is equal to current into area, correct है। तो एक करंट की वैल्यू तो यहाँ पर है इक्वेशन वन में। अब देखिए एरिया कितना होगा, एरिया कितना होगा, हमारा एक क्या है, ये सर्कल है, करेक्ट है। हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो सर्कल में घूम रहा है, तो इस तरह से ये सर्कल है।
तो ये सर्कल है, यानी कि इसका एरिया कितना होगा, पाई आर स्क्वायर, करेक्ट है। इस सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर। तो इस तरह से अगर हम इन सबको देख लेंगे तो हमारे पास ये इक्वेशन नंबर टू निकल के आ जाएगा। तो ये इक्वेशन Magnetic Moment के लिए हमारे पास आया है, करेक्ट। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, तो ये तो इक्वेशन था Magnetic Moment का। अब यहाँ पर देखिए एक अलग इक्वेशन आया रहा है, ये है एंगुलर मोमेंटम के लिए, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम। तो ये एल से हम डिनोट करते हैं, करेक्ट है। Orbital angular momentum is denoted by L. तो इसकी एक वैल्यू होती है, ये, ये इक्वेशन यहाँ पर होता है M V M E V R. So equation number two को अगर देखेंगे तो इक्वेशन नंबर टू हमारे पास क्या है Magnetic Moment के लिए, ये इतना इक्वेशन हमारे पास था, देखिए इतना ही था सिर्फ, देखिए हाँ इक्वेशन नंबर टू था Magnetic Moment is equal to one by two E V R, इतना ही इक्वेशन, इक्वेशन नंबर टू हमारे पास था। अब हमें क्या करना है, इस इक्वेशन नंबर टू को मल्टीप्लाई और डिवाइडेड बाय एम ई से करना है। तो यहाँ पर देखिए एम ई मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड बाय एम ई करेंगे तो इस पर कुछ असर नहीं होगा, देख लीजिएगा। अब हमने एक किया, उसके बाद ये इक्वेशन हम, हम क्या करेंगे, सिर्फ सब्सटीट्यूशन करेंगे, जगह चेंज कर देंगे कुछ इनिशियल्स की, तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगा। और अगर ये इक्वेशन आता है तो देखिए एम ई वी आर को हम क्या लिखते हैं, एम ई वी आर क्या है हमारा, एम ई वी आर यानी कि कैपिटल एल है, यानी कि ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम है। तो एम ई वी आर की जगह पे हमने क्या रखा है यहाँ पर, देखिए कैपिटल एल यहाँ पर रख दिया है। और ये इक्वेशन नंबर क्या है, ये इसको हमने इक्वेशन नंबर थ्री नाम दिया है। अब यहाँ पर देखिए ये जो E upon two M E है, E upon two M E ये क्या है, ये गायरोमैग्नेटिक रेशियो है, इसे हम कहते हैं गायरोमैग्नेटिक रेशियो। ओके, सो अब देखिए यहाँ पर for an angular, for an electron revolving in a circular orbit the angular momentum is integral multiple of h upon two pi. ये एक फेमस इक्वेशन है, एक फेमस स्टेटमेंट है Physics का, आप, आपको आप जानते होंगे इसे कि ये जो एंगुलर मोमेंटम रहता है एल एंगुलर मोमेंटम, वो integral multiple of h upon two pi रहता है। तो इसकी वजह से ये देखिए ये ऑलरेडी फार्मूला हमारे पास था, तो इंटीग्रल मल्टीपल होने की वजह से ये एक और फार्मूला हमारे पास आ गया है। क्या है formula, N H upon two pi is equal to L, ठीक है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसको अगर हम सब्सटीट्यूट करेंगे इक्वेशन नंबर थ्री में, आपके पास आप देख सकते हैं इक्वेशन नंबर थ्री था हमारे पास, तो ये सब्सटीट्यूशन करने के बाद फाइनली ये रिजल्ट हमारे सामने आया है ये वैल्यू आई है मैग्नेटिक ऑर्बिटल मोमेंट की। तो M is equal to E N H upon four pi M E, इस तरह से वैल्यू निकल कर आई है। जहाँ पर एन, एन जो होगा, ए एन क्या होगा, ए नंबर ऑफ ऑर्बिट होगा। तो इस पर हम रख सकते हैं नंबर ऑफ ऑर्बिट वन टू, आप रख कर देख सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप वन रख, रख दें, देते हैं फर्स्ट ऑर्बिट, तो N is equal to one होगा, तो उसकी वजह से ये फार्मूला यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर जो है इसकी वैल्यू मैंने यहाँ पर आपके लिए दी, दी है, इसे हम बोहर मैग्नेटो, मैग्नेट्रॉन कहते हैं, E H upon four pi M E को, और उसकी वैल्यू ये इतनी निकल के यहाँ पर आ जाएगी। तो इस तरह से ये सब बातें होती है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगले इस अगले वीडियो में फिर मिलते हैं अ-, अगले पॉइंट को लेकर। तब तक के लिए thank you, thank you very much.